नमस्कार बिसी नियूस की भविश्य दरपनिस कारेकरम मैं मैं चितिजादेश्मुक आप सभी का स्वागत करती हूँ आज हम जानेंगे दीपावली के पर्व के बारे में हमारे साथ स्टूडियो में उपस्ती थे जोती शाचारिय श्रद्धानन मोहन जी इनसे हम जानेंगे कि दीपावली का तेवहार किस तरह से मनाया जाता है इसका महत्व क्या है सबसे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारा पहला सवाल आपसे ये है कि दीवाली का तेवहार जो है दीवाली का पर्व जो है नजदीक आ रहा है उससे पहले हम हमारे दर्शकों को दीपावली के बारे में जानकारी देना चाहेंगे कि किस तरह ये परवो होता है, इसका महत्व क्या होता है और इसी संदब में आपका पहला सवाल यह है कि दीपावली के परवक के बारे में हमारे दर्शकों को आप जान करें दीजिए, क्या बताओगे? दीपावली का दो महतु है, दीपावली एक तो यू मनाए जाता है कि भगवान राम जब रावन को सहार करके या मार कर वापस आयोध्या आये, तभी आयोध्या में लाखो करड़ों दिया जलाये गए, उस दिन से दीपावली दीपावली मनाने का प्रथा चालो हुआ, दूस दाद माता लक्ष्मी फिर से प्रकट होती है समुद्र से, उस दिन को दीपावली के रूप में मना जाता है, ये एक है, और दूसरा, ये धन्तेरस जो होता है धन्तेरस वही दिन है, जहां पर भगवान धन्वंतरी समुद्र मंथन से बहार आये, और अमृत लेकर आये, दूसरा है, अपना ये जो दिवाली का जो महत्व, जोतिशी महत्व क्या है, इसमें कैसा है, ये जो रातरी होता है, ये दिवाली का रातरी होता है, सबसे अंधेरा रातरी माना जाता है, बारा अमावस्य में, सबसे बड़ा अमावस्य माना जाता है, और इसमें और विशे इनर्जी बहुत ज्यादा कारदर रहता दिवाले के रात में और जिसके पत्रिका में समझो सूरद नीच का रहा उसको प्रॉब्लम्स भी जल्दी पकड़ता है उसका तेजस कम ही रहता है लोगों में थोड़ा प्रकरता कम रहता उसमें तो यह दिवाले का रात जो है सूरद कम षरी किट्त पतंगे जो परड़्न होता है या वें फिद के रहते हैं ह यह उच्फा प्रॉप से या पना प्राकुर्तिक रूपस है तो वह जाते हैं ते अब हैं पराणीकजय प्ऱतिकर दिश्य गरभी जानते हैं आपका पेशल भी जानते हैं जने जमाने जाता है धनतिरस है भाई दूज है या बली परतिपता है चटुर०ेश है तो हम यह जानना चाहेंगे कि इन सब त्यवहार को हैँ दीनों का अलग से महतव यह साथ यसाथ धनतिरस जो होता है यह दिन में जो है खरिदारी की जाती है सोने जांधी की वस्तों या बरतना दी हो तो धंतेरस के बारे में बताईये और इस दोरा जो है जो है उपर दो नवंबर को शुप्कुर्वार के दिन दोड़ा होता है और दोड़ी की दिन has a चांदि सोना करते हैं चोटा मोटा करते तो बहुछ सुभ है नहीं होता है तो पीतल या तामभा या फिर ऐसे कोई पूजा पाठ के जो वस्तु वह खरीद सकते हैं कुछ भी नहीं है तो किचन के सामान खरीद सकते हैं लेकिन जो लोग बिल्कुल में शक्किया नहीं है वह सिर्फ अच्छे एक किचन के थोटे मोटे बरतन लाके भी धंतरस को मना सकते हैं देखें ये बात हो लेकिन दूसरा क्या है धंतरस की दिन क्या नहीं खरीदना चाहिए इसमें कैसा है चबड़े के पृषूरी और काटने के चीज़े पीलर हो गई नई कट नहीं हो गये वह सारे बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए ही लोगा भी नहीं खरीदना चाहिए कि दिन क्योंकि धंतरस की दिन हम जो खरिदें शुब मुहरत में शुब मन से ये वह सारा साल अपने को शुपता सवेरे साड़े से दोपेर के बारा बज़ तक अगर कुछ नहीं खरिकते हैं तो उनके लिए शुब दाइक रहेगा बिल्कुल नरक चतुर दशी भी मनाई जाती है इस दिन भी कुछ पुजा पार्ट होता है क्या बता होगे लिए जो नरक चतुर दशी है बारा तारिक को है नवंबर बारा एक साल नरक चतुर दशी मना रहें यह नरक चतुर दशी पूंज सी क पूजा करते हम तो वो नर्क चतुरुषे का पूजा हमने दो बच कर चवालीस मिलिट तक ही करना चाहिए और नर्क चतुरुषे की दिन भगवान कृष्ण ने नर्कासुर का वद किया था और सारे संसार को उसके पाप से उसकी पीड़ा से मुक्ति दिया था और कहा जाता है कि सोलहाजार स् को पुरुषी पूनी थे, वो गोपिय के रूप में थे, उनसे भाहत आया ही हिया या ताथपरि हो सकता ह, लुक्ति दिया था और को आपन रख तरीका एक अपना सांकेतिक है और दूसरा है अपना अपना जैसा आपने पुछा अर अलक्ष्मी पूजन और दिवाली बेंग जलाना चाहिए अच्छे वस्तिर पहनने चेहें घर में मिठाई रखना चाहिए आयवे महवानों को मिठाई फ़रसान खिलाकिए बीजना बने शीवादी बर्ण। सत्य या रह दिवाले के दिन ढेखना में चली नहीं होना चाहिए या फिर वाजवात नहीं चाहिए जुआ या शराब सेवन या फिर अपना समय को आज कैम्ति तो कषुन करने ही क्लों नहीं कि तारी के टीकिन की दिन मां परकट सुवन सब्धेर मन्तन से उस दिन पर मागवती सारे संसार का भ्रमन करने निकलती है हर घर में जाती हुब संस्क्राइब जिस घर में अगर गंदगी हो जिस घर में सपाई नहीं हो जिस फाई नहीं थी ऐसको शंद मैं करता है अच्छे धvagनो membозможно इंसान भी स्वच्छता करता है अच्छे थुले वस्तर पेहनता है। अगर जो लोग योगी है वह अच्छे पेहनता है जिसमे काला और भूरे रंका भर्षतर नहीं पेहनना चाहिए और सारे bright color के पेंना चेक अपने दिवाले में, खुशी बाले, और अपने घर की माता बहने उनको भी अच्छे से देख ले के, वो भी हमेरी घर की लक्षमी है, उनके साथ भी मान समान दे के, खुशी से चले, इस परवन में दिवाले का परवु माना जाता है, और इस दिवा साट बच कर पचास से कर ते तीस मिनिट का मुहुरत दिया गया है हमारे भाराष्ट के पंचाय में क्या दीग हैं, पांच बचकर पचास मिनिट शाम के, पांच बचकर पचास मिनिट से ले के, आट बचकर 33 मिनिट तक का मुहरत दिया ग Cup के विशे胜 मुहरत होआ है अपने लक्ष्मि पूज्यन के लिए यह साल निए जो लख्व Wikipedia के लिए बारा तारिक को शाम को 5 बच कर पचास मिट से लेके आठ बड़ एतिस मिनिट तक का मनाने का विधान है इसमें एक चौकी लेले आसन बीछा ले भगवान गनपिती का पहले स्थापना कर ले उनकी पुजा कर ले उनको वस्ति वगरा एक हम लोग प्रदान करते हैं फिर माता लक्ष्मी का स्थापना होता ह जो है ना भगवान माता लक्ष्मी के भाई माना जाते हैं तो उसमें दूद के बने मिठाईया रखे मा को दूद पर उन्हें मिठाई बहुत प्रिया हैं और मा को बताशे रखे और कमल गट्टे का माला अगर चमिया दे तो बहुत अच्छा माता को उसमें मा बहुत करने फिर चारों को दिया लगाना चाहिए वहाली के दिन नकमして पूझा कि दिन पिर मां और मा घर पदने घंत पर सारे धुख समसार में पूद। सब माँ लक्षमी का ही क्रपा है माँ लक्षमी की प्रसाद वीलकुल नक्षमी पूजन की दूसरे दिन लक्षमी का पूजन facilitate वह दो इस दिन को तेवर्थे अपना नवंबर को इसमें कैसा बलि प्रदा में जो इसका एक अपना कहानी है नहीं अमरे पुराणों में लिखा गया कहानी ऐसा है इसका हितिहास के जब राजा बली जो नरसिंग भगवान के भक्त प्रहलात थे प्रहलात के पोते थे राजा बली और राजा बली जो है ना इतने बहुत शक्तिशाली राजा बन गए थे उन्होंने त भगवान ब्रह्मा ने इंद्र को स्वर्ग का देवता बनाया, अभी भगवान ब्रह्मा ने इंद्र को स्वर्ग का देवता बनाया, अभी ब्रह्मा ब्रह्मा ने इंद्र को स्वर्ग का देवता बनाने से क्या हो गया, बली राजा को स्वर्ग का देवता नहीं रेना देना करके सारे देवी देवता गए भगवान विष्णु के पास बोले प्रभु भगवान ये बली राजा ने तीनों लोग पर आक्रमन करके तीनों के राजा बनाओ तो भगवान नारायन वामन अवतार लेते हैं जिसमें छोटे से बालक तीन पूड के बालक मनके जाते हैं अपने याचकों को तो उनको अलगा तीन पग तो पूछ रहा है जमीन लड़ता चोटा सा बच्चा है कितना मांगेगा तो इन्होंने फिर दान तुरुष्यों हाला कि शुक्राचारी उनके गुरु मना करते है फिर भी गुरु को बात काटके उनको पता चलता कि भगवान नारायन बांगने आया करके उनके करते हैं घृरु का आदेश को देखा करके तीन पग देणे का उनके करते हैं था विराण बिलता हैं की एक फग में पूरा धर्ती नाफ लें पलेहां। अब बली राजा क्या पास धरती और स्वर्गी है दूसरा कोई लोग नहीं है तो बोलते हैं और एक लंपद में कहां रखू बली करके पूछते ही भगवान नारायन तब बली प्रयकरवरती बोलता है प्रभु मेरा पास और कोई दूसरा नहीं है क्योंकि आपने पृत्वी अबलिया स्वरलोग भी नपलिया मेरे पास कोई जमीन ही नहीं है तो एक काम करो मेरा इसे मेरे सरपे आपका पाओं रख दो तो भगवान नारायन बहुत खुश होते बली बली राजा के बोलते हैं मेरा इतने सारे भक्ते हैं इसमें तो सबसे श्रेष्ट्ड भक्त है जो भी भक्त तेरे को और बली राजा को मानके बली राजा को पूजा करता रंगोली में उसका फोटो चित्र बगर निकालके पूजा करके मीठा रखके पताशे रखके जो हमारा पूजा करेगा और भगवान वामन को याद करेगा भगवान लक्षमी रान को पूजा करेगा उसके घर से सारे संताप कशिर काल के उसके रुण मुक्त करूंगा बापरे खासी आगे एकदम से वो एंडिंग का ले ले लेते आप थोड़ा सा रुण मुक्त करूंगा करके बोला है ठीक अब इडिट कर लेना अब नेक्स्ट भाइदूज बोले माने चाहिए ने बली प्र भाइदूज जो होता है वो भाइभेन के प्यार को दिखाता है यह भाइदूज सबसे पहले कब से शुरूब हुआ यमराज और माता यमुना से शुरूब हुआ दूसरा इसमें संकेतिक अपना रूप क्या है इसमें भगवान कृष्ण जब नरका सुरुका बद करके त्र नरकासुर का बद करके जब उनकी छूटी पहन सुबदरा के पास जाते हैं दुट चूर्ण को देखके बहुत खुश को खुश होके उनका विजए ज्यूंत जब जीत कर आते नरकासुर से तीका करके उनके दूध से बनावी मिठाई करके उनकी आ नर्दी उतारते और उन संदक्षा के लिए वचन बद्ध होता इस दिन पे और हर बहन चोटी बड़ी बहने अपने भाहियों के आयू आयशोरी के लिए कामना करते माता लक्ष्मी और भगवान नारायन से ने भगवान विष्णु से प्रार्थाना करते कि उनके भाय का घर आबाद रहे उनके भाय क के दिन पे कभी भी शुबता घर में रखना चाहिए स्वच्चिता रखना चाहिए रद्धी वेगहर उसके पहले जाले-वएक मकड़े क्ली बच्चों को अच्छे कपड़े अगर जिनको नहीं है वो दुलेवे साफ कपड़े पेने घर में अच्छे से पोचाप करना चाहिए घर के साम रंगोली डालना चाहिए और घर में सुगदित अगरबत्ति लगा के अच्छा वातावन बना के रखे और जब हम माता का पूजा करते हैं तो दख्षिन दिशा के और ये ध्यान रखे दर्शक ऑड़ जुरूर λगाए घर पे तो इससे आपके घर में आने वज्यान अनिस्ट्रव आइगा पऩवार घह को लिए और तेल लगाया माता के सामने लाड़ो है जय का लिंगा क्या करना है दो दो अपना कवडियाँ डाल दे पीले रंकी या सपेदरंकी कवडियां तो सब ले क्ली से पूच ले दो झाले कम पूरे दो तोसको जलने क्ली भी है दिवाली के रात को कोई भी अगार मंतर पाट करते हैं पूजा पाट करते हैं ऍसका intensity इसके लिए क्या करें बैट कि हनमान चालीसा का पाट करें और ओर हमेरे पुल देवता का सुज़ण करें और हमको गुरु मंतर अगर मिला हम लोग अगर ये करते हैं जो हम पूजा पाड़ करते हैं वो कोशिश करें तो यीस्ट पीसिंग और नौट सेरे पूरा मुखी उत्तर मुखी होकर करेंगे तो बहुत अच्छा है बिल्कुल आज के भविश्य दर्पन इस कारेक्रम में हमने दीवाली के परव के बारे में ज चाहिए इसकी भी जानकारी दी इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आज के भविश्य दर्पन कारेक्रम में वक्त चला यहीं रुकने का आप देखते रहे हैं बीसियन नियूज नमस्कार